बंदर और मगरमच बहुत पहले नदी के तड़ पर एक चतुर बंदर रहता था नदी में रहने वाले एक कुटिल मगरमच ने देखा कि बंदर रस्तार फल खाता था एक दिन उसने अपने पती से कहा वो बंदर सभी पेडों से रस्तार फल खाता है मुझे यकीन है कि उसका दिल भी रस्तार होगा क्या आप मुझे उसका दिल लेके आ सकते हैं नर मगरमच ने जवाब दिया बंदर पेडों पर रहता है और मैं पेडों पर चड़ नहीं सकता महिला मगरमच ने कहा तुम कभी भी कोई भी काम अपने आप क्यूं नहीं कर सकते हो अब मेरे पास एक योजना है साबधानी से मेरी बात सुनो योजना सुनने के बाद मगरमच बंदर के पास चला गया और उसे कुछ फलो के लिए मांगा बंदर ने कुछ फलो को नीचे फिक दिया मगरमच ने फल खा लिये और कहा नदी के दूसरी ओर इससे भी जदा मीठे फल है बंदर ने कहा मैं वहाँ जाना चाहूंगा लेकिन मैं ना तो कूद सकता हूँ और नहीं तैर सकता हूँ चालाक मगरमच ने जबाब दिया मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ बंदर उत्साहित होकर मगरमच की पीट पर कूद गया जब वे नदी के बीच पहुँचे तो पुरश मगरमच ने कहा प्रिय दोस्त मैं तुम्हें अपनी पत्नी के पास ले जा रहा हूँ वो तुम्हारे दिल का स्वाच चकना चाहती है तुरंट बंदर जोर से हसा और कहा हाँ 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 मैं पेड पर ही अपना दिल चुपा कर आया हूँ अगर आपने मुझे पहले बताया होता तो मैं खुशी से आपको दे देता मगरमच उलजन में पढ़ गया और बंदर को पेड़ पर वापस ले जाने के लिए तयार हो गया जैसे ही मगरमच नदी के किनारे पहुँचा बंदर कूद कर पेड़ पर बैठ गया बंदर बोला भला दिल के बिना इस संसार में कोई जीवत रह सकता है क्या मैंने तुम्हें मूर्क बनाया जा मूर्क तुम खाली हाथ ही लोट जाओ मैं नहीं आने वाला तुमारे हाथ बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे ज़रूर लाइक करें और चानल सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन रबाना मत भूलें